राम की नगरी अयोध्या में आज हम मौजूद हैं और यहाँ से हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं अलग अलग जगह और अभी फ़िलहाल हम हैं राम की पेड़ी पर। क्या कुछ मान्यताएँ हैं और क्यों राम की पेड़ी इसका नाम पड़ा? अलग अलग यहाँ पर घाट भी हैं, उन सब के बारे में बातचीत करेंगे महाराज से। लेकिन उससे पहले बता दूँ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 22 जनवरी को राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होगी, मूर्तियाँ विराजमान होगी और उद्घाटन होगा, जिसके बाद में पूरे देश के लिए दर्शन के लिए राम मंदिर खुल जाएगा और 500 साल से चला आ रहा लंबा इंतजार खत्म हो जाएगा। अभी मैं राम की पेड़ी पर हूँ, जहाँ पर आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि स्नान कर रहे हैं और कहा जाता है कि यहाँ पर आने से मात्र से ही संकट और पाप दूर हो जाते हैं। हमारे साथ महाराज जी है, क्या नाम बताया महाराज जी आपने?
मेरा नाम सुनील गिरी जी महाराज।
सुनील गिरी जी महाराज, यहाँ की राम की पेड़ी की मान्यता कुछ बताइए कि राम की पेड़ी नाम क्यों पड़ा यहाँ का?
देखिए, जब सृष्टि रची, राजा दशरथ ने यहाँ पर यज्ञ किया। यज्ञ होने के बाद जब राम का जन्म हुआ तो राम जी ये सब अपने अपने ही घाट पे स्नान करते थे। कोई राम घाट पे स्नान करता था, जो जिसका घाट था वो अपने ही घाट पे स्नान करते थे। फिर ये एक बगीची स्वरूप थी जो मुसलमान के राज में ध्वस्त कर दी गई, परंतु उसका नाम नहीं मरा, वही नाम आज भी फिर चलता चला आया। उसी हिसाब से आज फिर जब अपना हिंदू धर्म जागा तो उसी हिसाब से फिर ये बनता चला गया। अब सतयुग की बात और इस कलयुग की बात तो थोड़ा तो परिवर्तन होगा ही, है कि नहीं? अब ये नया घाट, उसको लोग नया घाट बोलते हैं, कोई राम घाट बोलता है, कोई जो जैसा दिया गया नाम, इसका नामकरण किया गया उसी के नाम से एक नाम नाम का नाम घाट है, जी।
राम की पेड़ी नाम पड़ गया। राम की पेड़ी के साथ ही यहाँ पे अलग अलग घाट बने हुए हैं, राम घाट, दशरथ घाट, अलग अलग जो
जी जी। जो जिसका जो जैसे कौशल्या घाट हुआ तो कौशल्या जी उसी में स्नान करती थी, लक्ष्मण घाट हुआ तो लक्ष्मण जी उसी में स्नान करते। अपने ही एक घाट का अपना एक स्वयं घाट था जिसमें लोग स्नान करते थे। जब भगवान यहाँ से पधार गए तो अब लोग जनमानस यहाँ पर स्नान करती है।
कितना फर्क आया है अब जब राम मंदिर बन रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्घाटन करेंगे तो कितना
उनको मोदी ना कहिए, मोदी ना कहिए, ना योगी कहिए, उनको भगवान का द्वारपाल कहिए। वो तो खाली आए हैं इस संसार के अंदर में, दिखने में एक मानवता स्वरूप है, नहीं वो तो बैकुंठ के द्वारपाल हैं भगवान के, समझ लीजिए। जिन्होंने अयोध्या बनवा दिया, एक भी कोई झगड़ा नहीं। बनारस को जिसमें बिल्कुल वो उसको प्राण प्रस्त पूरे कायदे से नहीं, मानवता के हिसाब से उन्होंने उसको पूरा वो कर दिया, वहाँ भी कोई नहीं। अब मथुरा की बारी है, वहाँ भी बिल्कुल यानी कि मर्यादा से नहीं, जो भी काम हुआ मर्यादा से, ना कोई विवाद, ना कोई झगड़ा, ना कोई लड़ाई। लड़ाई तो सब लोग लड़ते हैं अपना अपने पक्ष की, परंतु जो कार्य हुआ मर्यादा के रूप में हुआ है।
ये उन्हीं का सब कुछ मानते हैं योगी और मोदी जी का ही कि इतना सब कुछ हो पाया, राम मंदिर बन रहा है 500 सालों से जो लंबा इंतजार था।
सब राम करने वाले हैं, वो निमित्त है, ये उपादान, वो उपादान है, ये निमित्त है। करते वो है, कर, वो कहते हैं, ये करते हैं। राम जी कहते हैं, मोदी जी करते हैं, योगी जी करते हैं।
और योगी जी,
वो देखिए, वो यानी आगे पीछे दोनों ही, अगर जहाँ मोदी रुक जाते हैं वहाँ योगी योगी धक्का लगा देते हैं, जहाँ योगी रुकते हैं वहाँ मोदी धक्का लगा देते हैं।
तो यूँ कहें कि मोदी जी के आने के बाद रामराज आ गया।
नहीं, राम राज तो जन्म जन्म जब राम जी का जन्म हुआ था तभी से राम जन्म, राम राज, क्या राम के राज में रावण नहीं था? लोगों को हमन नहीं करता देने था, पूजा नहीं करने देता था। अब तो खुला सब कुछ करिए। मोदी के राम राज से नहीं, वो तो राम राज जब से राम जी का जन्म हुआ तब से राम राज है। परंतु मनुष्य जो नहीं जानता वो नहीं मानता, जो जानता है वो मानता है।
तो पहले जो कार सेवक आए थे उन्नीस सौ बानवे में, जिस तरीके से बाबरी मस्जिद ढाई गई थी, वो भी कुछ किस्सा याद है आपको, किस तरीके से क्या कुछ हुआ?
नहीं नहीं, मैं एक बात बताऊं, जो राम देखिए, अब जैसे कि जिसकी लाठी, पहले लोग कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। पहले हिंदू इतना नहीं जानता था। पहले जब हिंदू किसी धर्म यात्रा में जाता था तो टोल प्लाजा जैसे गाड़ी का टैक्स देते थे, इसी तरीके से लोग देते थे, समझ रहे हैं। अब जब से हिंदू जागा है तो अब उसको ज्ञान हुआ धर्म क्या चीज़ है, पुण्य क्या चीज़ है, पाप क्या चीज़ है, अधर्म क्या चीज़ है, तो वो इसी हिसाब से परिवर्तन बदलता चला गया, समझ रहे हैं। ये तो राम राज पहले वो तो जन्म जन्मांत से नहीं राम राज है, पहले भी तो राम ही थे, वो तो एक मानवता के रूप में जन्म लिया है और मानवता के हिसाब से आए। फिर मुस्लिम राज आया, मुस्लिम राज आया, पानी राज चलाए, मंदिर तोड़ दिए, उसमें जाकर के अगर भैया मंदिर यहाँ पे ना होता, मंदिर तोड़ के तभी तो राम मंदिर वो मस्जिद बनाई गई। अब मैं जब दोनों में विवाद हुआ तो कोर्ट तक मामला चला गया, जब कोर्ट फैसला कर दिया तो आज राम मंदिर बन गई।
लेकिन इसमें अहम भूमिका मोदी जी की है।
एम तो राम द्वारपाल है राम जी का,
मोदी जी को आप द्वारपाल कह रहे हैं।
हमें तो द्वारपाल कहूंगा, बैकुंठ का द्वारपाल है।
तो अब 22 जनवरी के बाद में क्या कुछ बदलाव और आ जाएगा जब राम मंदिर विराजमान हो?
सब कुछ बदल जाए दिया जाएगा, सब कुछ बदल ही जाएगा, बदलने की कोई वही नहीं है, सब कुछ बदल जाएगा, स्वयं बदल जा, बदल ही गया समझो। उसमें यह नहीं कहा जाएगा कुछ बदलेगा कि नहीं बदलेगा, वो तो बदल गया, पचहत्तर परसेंट बदल गया, पच्चीस परसेंट रह गया, वो भी बदल जाएगा श्रीमान। अब क्या रह गया, कौन आदमी दुखी है मोदी के राज में? वही दुखी है जो नंबर दो का आदमी है, बाकी तो कोई नहीं दुखी है।
तो ये गिरिजी महाराज से जो कह रहे हैं कि राम जो हैं वो आदेश देते हैं और मोदी जी उनका काम करते हैं, यानी कि द्वारपाल हैं, यानी कि एक अवतार बता रहे हैं कि किस तरीके से मोदी जी ने धरती पर आकर इस तरीके के काम काज किए हैं और राम मंदिर बनवाने का अहम योगदान दिया है, अहम काम किया है। और ये जो राम की पेड़ी है वहाँ से आप ये दृश्य देख रहे हैं कि किस तरीके से आने वाली 22 जनवरी को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होंगे और राम मंदिर का उद्घाटन करेंगे, जिसके बाद यहाँ से सभी देशवासियों के लिए दर्शन के लिए खुल जाएगा। तैयारियां जोरों पर हैं अयोध्या को दुल्हन की जैसे सजाया गया है। उत्साह और उल्लास जो है वो देखते ही बनता है। कैमरामैन देवेश, मैं हाँ बताइए,
बैकुंठ की तरीके, बैकुंठ की तरीके सजाया जाएगा, बैकुंठ की तरीके, समझ रहे हैं। बैकुंठ जो होता है वो स्वयं हीरे मोती जवाहरात से जड़ा रहता है, पर यहाँ दीप से इतना सजाया, इतना उतरो, हर मनुष्य रोम रोम में मनुष्य के उत्साह है कि 22 फरवरी को हम ऐसा करेंगे। अब तो लोगों ने रोक दिया कि यहाँ ना, यानी कि मर्यादा के हिसाब से सब काम निपटाया जाए, कोई किसी को दुख और तकलीफ ना हो। बाकी 22 के बाद जो जितना भी पब्लिक आना चाहे आ सकती है, परंतु जो मर्यादा का काम है भगवान का, उसको मर्यादा से ही निपटाया जाए।
बैकुंठ की तरह सजाया गया है।
बैकुंठ की तरीके सजाया जाएगा अयोध्या पूरे।
किस तरीके से होता था
बैकुंठ तो हीरा, ये घास फूस चमकती थी वहाँ पर, जैसे कि अब उसकी क्या मैं व्याख्या करूँ, <laughs> जितना कर दूँ उतना तो कम ही है, समझ रहे हैं। उस, उसका कोई डेकोरेशन ही नहीं है बैकुंठ का कि उसका इस तरीके से डेकोरेशन है। वो बैकुंठ तो बैकुंठ ही है, उसके तो फिर भगवान ही जान सकते हैं बैकुंठ किस रूप का, परंतु बैकुंठ नाम जो है बैकुंठ का उस रूप से दिया जाएगा कि अयोध्या इस हिसाब से सजाई जाएगी। मोदी और योगी, यानी पूरे जो भी जित, जितना सनातन धर्म है उनके सब सहयोग से नहीं, समझ रहे हैं।
तो देखिए कितने खुश हैं सब लोग, कह रहे हैं कि बैकुंठ की तरह सजाया गया है अयोध्या को और देखते ही बनेगा जब 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी। कैमरामैन देवेश के साथ सागर चौधरी।